नमस्कार, मैं हूं Suman Kumar, T V nine Bharatvarsh में आपका स्वागत है। ऑटो एक्सपो में बहुत सारी चीज़ें हमने आपको दिखाई है। कुछ ऐसी परेशानी जो हर दिन हमें आपको परेशान करती है, हर दिन हम उससे रूबरू होते हैं, आखिर वो देश के लिए बहुत बड़ी समस्या बन गई है। जी हाँ, कचरे का निस्तारण हमने दिल्ली में और दिल्ली की सत्ता जाते हुए भी देखा है, तो इसलिए मैं आज कचरे की चर्चा कर रहा हूँ। यहाँ कचरे के निस्तारण के लिए क्या क्या व्यवस्था की गई है उस पर मैं आज चर्चा कर लेता हूँ। सर, आपका नाम मैं जानना चाहूँगा।
Uh, Myself Doctor Smit Bansal and I am from I O C L R and D division.
ये बताइए कि अभी देश में सबसे बड़ी समस्या जो है कचरे की है, खासकर उसके निस्तारण के लिए बहुत कुछ व्यवस्था की तो जा रही है, लेकिन वो पाइपलाइन में ही होते हैं। दिल्ली की बात करें तकरीबन पच्चीस सौ मैट्रिक टन जो है वो पर डे कूड़े निकल रहे हैं, चाहे हरे हों चाहे वो जो भी है जैसे भी हो। तो आप लोगों ने सॉल्यूशन क्या देने की कोशिश की है?
Uh, ये कोशिश है I O C L R and D की तरफ से कि जो भी वेस्ट की समस्या है उसको सुलझाया जाए और इसके लिए हमने बायोमीथेनेशन टेक्नोलॉजी डेवलप की है, that is indigenous by I O C L R and D.
हाँ, अच्छा,
इसमें हम क्या करते हैं, different type of agriculture waste और कोई भी म्यूनिसिपल सॉलिड वेस्ट हुआ उसको लेके उसके हम एनर्जी प्रोग्राम उसका एनर्जी कन्वर्ट करते हैं।
हाँ, अच्छा,
इसका हमारा पूरा होल सेटअप है और इसके द्वारा एनर्जी जनरेट होती है जो वेस्ट को एनर्जी में कन्वर्ट करती है। These are our demo plant और how to work, कैसे ये काम करता है, इसका ये पूरा डेमो डेमोन्स्ट्रेशन है।
हम्म, कैसे मतलब समझ आया शुरू घर के घर से अगर निकले या खेत से निकले तो उसको कहाँ से कैसे पहुँचाते हैं?
हाँ, ओके। हमारा जो भी वेस्ट है, जो भी हम हाउस होल्ड वेस्ट है, जो भी हम घर से कलेक्ट करते हैं या म्यूनसिपल सॉलिड वेस्ट और एग्रीकल्चर रेसिड्यू वेस्ट, सबसे पहले हम उसे कलेक्ट करके एक कलेक्शन एरिया में लेके आते हैं।
हाँ, एक जगह पे रखते हैं, ठीक है,
उसके बाद उसमें कोई भी अगर अनवांटेड पार्टिकल है, मान लीजिए उसमें प्लास्टिक वेस्ट या ग्लास वेस्ट है, उसको सेग्रीगेट करते हैं।
हाँ, ठीक है,
सेग्रीगेट करके उसको हमें केवल बायोडिग्रेडेबल वेस्ट को ही उससे काम है ओनली।
वहाँ जाना, हाँ
फिर इसको क्रशिंग करके क्रश करते हैं। यहाँ पे वो छोटे छोटे पार्टिकल्स में टूट जाता है, काट देते हैं उसको ताकि अच्छे से वो हो पाए।
हाँ हाँ,
उसके बाद उसको वाटर के साथ मिक्स करके स्लरी बनाते हैं और स्लरी जब बन जाता है तो उसको हम प्राइमरी डाइजेस्टर में डिड्यूस करते हैं।
यहाँ स्टोर स्टोर करते हैं आप?
स्टोन नहीं, इसमें डालते हैं।
अच्छा, हाँ हाँ,
इसमें हम इसमें बैक्टीरिया इनोकुलेट करते हैं। Some bacterial species going to be introduce there, जो बायोडिग्रेडेबल प्रोसेस को आगे बढ़ाता है।
okay, हम्म, ठीक,
उसके बाद ये सारा जो जाता है वो मेन डाइजेस्टर में जाता है।
हाँ,
मेन डाइजेस्टर में बायोडिग्रेडेशन होता है और जो बैक्टीरिया है उसको बायोडिग्रेडेबल वेस्ट को तोड़ के मीथेन फॉर्मेशन करता है।
ठीक है,
मीथेन वहाँ स्टोर करते हैं because methane is not pure form, वो अभी प्योर फॉर्म में नहीं होती, तो उसमें सब मॉइस्चर कंटेंट और सर सल्फर कंटेंट होता है, तो उसको हम प्यूरीफायर सिस्टम और मॉइस्चर ट्रैपर से उसको हम सेपरेट करते हैं और प्योर मीथेन फॉर्म में लाते हैं।
हाँ हाँ,
एक बार जब पूरा पूरा मीथेन प्योर फॉर्म में आ जाता है तो स्टोर करते हैं और बाय the end उसको कंप्रेसर से कंप्रेस करके हम उसको फिल कर देते हैं सिलेंडर्स में।
अच्छा, वहाँ फिल करते हैं आप।
हाँ, और ये आपको रिटेल आउटलेट पे मिल जाता है as a C B G.
Okay, यानी हमारे घर से निकलने वाले कूड़े जो हैं वो यहाँ तक आपके गाड़ी तक पहुँचाने के लिए काफ़ी है।
बिल्कुल बिल्कुल। और जो भी इस प्रोसेस में जो भी लिक्विड सॉलिड जो बचता है आफ्टर मीथेन फॉर्मेशन, उसको हम सॉलिड लिक्विड सेपरेटर से सॉलिड को अलग कर लेते हैं।
हाँ
This is use as a biomanure. इसको एग्रीकल्चर लैंड में आप खाद की तरह यूज कर सकते हैं।
बाय मैंने हाँ
तो ये एक बहुत अच्छी टेक्नोलॉजी है।
इस प्रोसेस में कितना दिन लगता है?
मे माइट बी ये sixty six hours.
Sixty six hour, यानी दो दिन में ही कंप्लीट हो जाता है।
Yes यस, दो या तीन दिन में ये।
अभी हमारे पास कहाँ कहाँ ये प्लांट है?
अभी ये जयपुर में है, आ, बस बेसिकली ये कटल डंग पे डिपेंडेंट है। अभी वहाँ सॉलिड पे काम नहीं हो रहा, वहाँ केवल काउ डंग पे ही काम हो रहा है।
अच्छा,
और ये ग्वालियर और गोरखपुर में माइट भी नियर फ्यूचर आ ही जाएगा। तो हाँ।
आ ही जाएगा। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, क्योंकि हम चर्चा कर रहे थे कि घर से निकलने वाले जो कूड़े हैं या किसानों के खेत से निकलने वाले जो जो भी वेस्टेज हैं उसको अभी भी हम सही तरीके से इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, लेकिन वो एक सॉल्यूशन के तौर पे, फ्यूल सॉल्यूशन के तौर पे हमारे आपके सामने <coughs> वही हम बताना चाह रहे थे कि जो भी कूड़े कचरे जो हैं वो वो भी अब काम की ज़रूरत है, काम की चीज़ हो गई है और वो आपके खेत से निकल कर आपके गाड़ी तक पहुंच जाती है। समझना, समझने और समझाने में दो ही चीज़ है, वो सरकार की मंशा चाहिए, लोगों की मंशा चाहिए और फिर ये काम बहुत ही आसान हो जाता है। कैमरामैन खड़क के साथ मैं सुमन कुमार, tv nine Bharatvarsh के।